बेटमा में पिछले साथ दिनों से चल रही शिव महापुरान कथा के अंतिम दिन शाम को बेटमा में मोसम का मिजाज बदल गया बारिश और हवा के कारण मोसम में ठंडक आ गई वहीं कुछ ग्रामेंड शेत्रों में ओले भी गिरने की सुछना मिली है मद्य परदेश के अनेक जीलो में मोसम ने करवट ली है इसी के चलते बेटमा में भी शाम को बारिश हुई जिसके कारण रोड पर पानी ही पानी हो गया मोसम वेग्यानिकों की माने तो 9 मार्च तक मोसम ऐसा ही रहेगा होली पर बारिश होने की संभावना बनी हुई है इसके बाद ही मोसम में बदलाव होने के आसार दिखाई दे रहे हैं वहीं मोसम विभाग के अनुसार प्रदेश के 20 जीलो में बारिश होने की संभावना जताई जा रही है सववार शाम को ही बारिश हो और हवा के कारण मोसम में ठंडक आ गई है वहीं कुछ ग्रामिन शेत्रों में ओले भी गिरने की सुचना मिली है कई ग्रामिन शेत्रों में फसल के नुकसान की खबर है बैटमा इंदोर से राजेंदर सुर्यवन्शी की रिपोर्ट कि रिए घ्रह भी स्वक दामिन कारण में फसल कि रहिए ऑग जाजेंदर से नुक में ढगी से बाद बार भी सुचना में वीज़ के सोभ़ हो और है